जुड़े हुए सभी मित्रों को नमस्कार। पीजीटी टीजीटी स्पेशल classes में आज कुछ शॉर्ट ट्रिक के थ्रू क्वेश्चन करेंगे जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं। तो आइए क्वेश्चन को उठाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास जो मैं लेकर के आ रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर वन, वो ये है आपके सामने कि two x plus five upon divided by यहाँ पर है सेवन माइनस सिक्स एक्स और माइनस एक्स का स्क्वायर का इंटीग्रेशन आपके सामने दिया गया है इज इक्वल टू ए, ठीक है, is equal to A under root seven minus six x minus x square और plus b sine inverse, b sine inverse x plus three upon four plus c. तो सवाल में ये पूछा गया है कि ए और बी के मान क्या होंगे। सवाल में ए और बी के मान क्या होंगे। ऑप्शंस दिए गए हैं minus two, minus one, two comma minus one और minus two comma one and two comma one. चार ऑप्शंस ऐसे दिए गए हैं। आइए देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो एक विकल्प तो ये है कि आप इसको सिंप्लीफाई करो पूरा का पूरा, वही रूल लगा करके पी एक्स प्लस क्यू वाला, वो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। ओके, अब देखिए इसको हम शॉर्ट ट्रिक से आपको बताते हैं कि शॉर्ट ट्रिक से इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए आप क्या करिए, दोनों तरफ डिफरेंशिएट कर दीजिए। दोनों तरफ आप डिफरेंशिएट कर देंगे क्योंकि ये आपके पास ए बैठा है, ये आपके पास बी बैठा है। अगर आप दोनों तरफ आप इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए तो यहाँ से इंटीग्रेशन का निशान हट जाएगा, ये हो जाएगा two x plus five equal to under root seven minus six x और माइनस एक्स का स्क्वायर इक्वल टू ए। तो ठीक है, ए के बाद में कितना आ जाएगा देखिए, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आता है one upon two root seven minus six x minus x square और ऊपर हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स का डिफरेंशिएशन सेवन का जीरो, माइनस सिक्स एक्स का हो गया माइनस सिक्स और एक्स स्क्वायर का माइनस का two x plus b sine inverse का कितना हो जाएगा, साइन इनवर्स का हो जाएगा one upon under root one minus x square, तो one minus x plus three by four का होल स्क्वायर, ठीक है ना, इंटू वन अपॉन फोर हो जाएगा क्योंकि एक्स प्लस थ्री का एक्स का वन हो जाएगा। ये हो गया हमारे पास में। तो अब देखिए इसको यदि सिंप्लीफाई किया जाए तो यहाँ से अब हम ऑप्शन में रख करके वैल्यू मैच कराते हैं कि कौन सा ऑप्शन हमारे पास सेटिस्फाई हो रहा है।
प्लस इन यहाँ पे इसका ज़ीरो हो चुका है, ठीक है। अब इसको आगे कैसे किया जाए, यहाँ से देखिए ऊपर से अगर आप माइनस टू कॉमन ले लें तो माइनस टू कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा माइनस टू ए और यहाँ बन जाएगा three plus x divided by two under root seven minus six x minus x का स्क्वायर प्लस बी इंटू, यदि मैं इसको सॉल्व करूँ देखिए तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, फोर वन या फोर हो जाएगा। और इसको पूरा का पूरा यदि मैं ओपन कर देता हूँ, देखिए फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस का कितना हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस का नाइन, और पलट करके फोर ऊपर आ जाएगा क्योंकि फोर का स्क्वायर सिक्सटीन है तो बाहर फोर आएगा, और मल्टीप्लाई में वन बाई फोर, फोर से मैं फोर कैंसिल कर दूंगा तो माइनस टू ए, टू से टू कैंसिल हो गया। ओके, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा minus three a minus a x, minus three a minus a x, और यहाँ पर भी देखिए ऊपर आ गया प्लस बी और होल डिवाइडेड बाई सिक्सटीन में से नाइन जाएगा तो कितना बचेगा, यहाँ बचेगा सिक्सटीन माइनस नाइन गया तो सेवन माइनस सिक्स एक्स और माइनस एक्स का स्क्वायर। डिफ्रेंशिएशन करने से हमने काफ़ी सारा समय बचा लिया है। Two x plus five divided by under root seven minus six x minus x square. Denominator से ये दोनों कैंसिल कर देंगे। अब हमारे पास आंसर आने की संभावना बढ़ चुकी है। देखिए यहाँ पर जो x का कोफिशिएंट है वो टू है और यहाँ पर x का कोफिशिएंट जो है वो कितना है, माइनस ए। तो अगर हम कंपेयर कर देते हैं तो minus a equals to two हो जाएगा। It means a equals to two. So we have the first value of a, a equals to minus two, sorry. Now अब दूसरा जो रिलेशन हमारे पास बन रहा है देखिए वो क्या बन रहा है, माइनस थ्री ए, जो दूसरा रिलेशन बन रहा है वो बन रहा है minus three a plus b equals to five, क्योंकि न्यूमरेटर ऊपर के कंपेयर करूं मैं तो minus three a minus three a plus b equal to कितना है हमारे पास में फाइव, और हमारे पास ऑलरेडी ए की वैल्यू आ चुकी है minus two. Yes, good evening
थोड़ा सा लेंथी नहीं हो गया।
sir, short trick से कर रहे हैं, आप देखते हैं इसके बाद यदि और ज़्यादा सिंप्लीफाई हो जाए तो। पहले इसको पूरा कर लेता हूँ फिर मैं पूछता हूँ सर आपसे। सो फाइव हो गया ये, और थ्री माइनस टू कितना हो गया, माइनस ये sorry plus six plus b equals to five, तो b is equal to five minus six, answer आ गया माइनस वन। तो हमारे पास ऑप्शन जो आंसर होंगे a equals to minus two और b equals to minus one. हाँ सर आप प्लीज़ बताइए, कुछ कह रहे थे।
सर मैं ये बोल रहा था, अभी आपने लिखा था ना स्टार्टिंग में टू एक्स प्लस फाइव अपॉन रूट में लिखा आपने बराबर ए और जो भी लिखा है आपने, तो मैं तो ऐसे याद रखता हूँ कि लीनियर A into derivative of quadratic plus का बी।
जी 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 हाँ सर, वो तो वो सीधा सीधा मेथड है सर, मैंने इसको शॉर्टकट से किया ना सर।
ओके।
सर देखिए, हम आप शायद बीच में जुड़े, अचल सर बोल रहे हैं सर।
जी सर, नहीं मैं अफसर अली बोल रहा हूँ।
अब सर, सर नमस्ते
नमस्ते सर, कैसे हैं आप?
सर, मैं बढ़िया हूँ सर। सर देखिए यहाँ पे मेरे को क्या ए और बी की वैल्यू निकालनी थी, ठीक है सर, कोफिशिएंट की वैल्यू निकालनी थी, तो मैंने पूरा इंटीग्रेट ना करके मैंने क्या किया सर, इसको डिफरेंशिएट कर दिया दोनों साइडों को, और कंपैरिजन मेथड से मैंने ए और बी की वैल्यू निकाल दी थी।
जी सर, जी सर।
मेरे ख्याल से अगर इसको मैं पी एक्स प्लस क्यू बनाता तो थोड़ा डिफिकल्ट पड़ता।
ठीक है सर।
जी सर। ओके, अब अगले क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, the area bounded by the curve x y square equal to eight x and x square equal to eight y. तो कुछ करने की भी जरूरत नहीं है, ये दोनों के कोफिशिएंट का मल्टीप्लाई करके थ्री का डिवाइड कर दीजिए, तो इसका आंसर आ जाएगा सिक्सटी फोर बाई थ्री। ठीक है सर, इसमें दोनों के कोफिशिएंट का मल्टीप्लाई करते हैं और दोनों को डिवाइड किया कर देते हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा सिक्सटी फोर बाई थ्री। बोलिए सर क्लियर होगा? ये तो शॉर्ट ट्रिक सभी को याद हो चुकी होगी। ओके, देन क्वेश्चन लिखिए, question number two, the area bounded by the line y equal to mod of sine x, y is equal to mod of sine x, x axis एक अपने पास है y equal to mod of sine x और एक है x axis, and the line mod x equals to pi, mod x equals to pi. तो देखिए आपको यहाँ पे इस ग्राफ का एरिया निकालना है y equal to sine x, x axis, and इस चीज का एरिया निकालना है x इक्वल टू पाई। तो x इक्वल टू पाई का मतलब x इक्वल टू कितना होगा, प्लस माइनस पाई। तो हमारे पास y equal to mod x का जो ग्राफ बनता है वो इस तरीके से बना करता है, और हमें प्लस पाई से लेकर के माइनस पाई के बीच का एरिया निकालना है। तो आपको तो हम लोग को पता हो चुका है ये, ये माइनस पाई है, ये अपने पास में प्लस पाई है। हम जानते हैं कि इसके एक लोब का एरिया कितना हुआ करता है, टू, तो यहाँ तक का area two plus two, correct answer इसका होगा फोर यूनिट। और बाकी इसका दूसरा तरीका ये है कि आप इंटीग्रेट कर लें मॉड ऑफ साइन एक्स को कहाँ से, माइनस पाई से लेकर के प्लस पाई तक में, तो वो भी एक तरीका है, बट उससे बेहतर तरीका ये है साइन एक्स के एक लोब का एरिया जो हुआ करता है वो टू हुआ करता है। हाँ सर, जिनका माइक ऑन है वो बंद कर लीजिएगा, वीडियो में बाद में दिक्कत होती है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, question number three. Question number three है, if if f x equals to a to the power x plus b, ये आपके पास एफ एक्स है, और f dash one equals to है आपके पास में two, f dash one equals to two, और जीरो से लेकर के थ्री तक, जीरो से लेकर थ्री तक जो एफ एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन दिया गया है वो दिया गया है सेवन। तो आपको फाइंड करनी है ए और बी की वैल्यू, आपको फाइंड करनी है ए की वैल्यू और बी की वैल्यू। चलिए आइए सॉल्व करते हैं ए की वैल्यू और बी की वैल्यू। बताइए सर कैसे सॉल्व करें इसको। यहाँ पर क्या हम एफ एक्स की वैल्यू रख दें, तो हम यहाँ पे एफ एक्स की वैल्यू रख देते हैं ज़ीरो से लेके थ्री। एफ एक्स की वैल्यू है ए इंटू टू की पावर एक्स प्लस बी, और ये दिया गया है हमें सेवन। यदि इसको मैं वैल्यू निकालूं तो ए और टू की पावर एक्स का इंटीग्रेशन टू की power x upon log two और प्लस कितना बी, लिमिट ज़ीरो से लेके थ्री इक्वल्स टू सेवन। ठीक है, चलिए अपर लिमिट और ज़ीरो से लेके थ्री ही तो है ना, हाँ ठीक है। चलिए अब वैल्यू पुट करता हूँ मैं लिमिट की, तो यदि मैं लिमिट थ्री पुट करता हूँ तो ए इंटू टू की पावर थ्री मतलब eight a upon log two और प्लस का three minus a into two की पावर ज़ीरो का मतलब वन, टू की पावर ज़ीरो मीन्स वन और अपॉन लॉग टू तो ये लॉग टू ही रहेगा और प्लस बी रहेगा, इक्वल टू है हमारे पास में कितना सेवन। अब बताइए क्या हो सकता है यहाँ पे, तो ये है जो अपने जी कहाँ sir,
सर बी एक्स भी तो आएगा सर, B x after integration.
Ji sir thank you sir, B x आएगा यहाँ पे, बी एक्स यहाँ पे हो जाएगा, तो एक्स की लिमिट पुट होगी यहाँ पे, तो यहाँ पे थ्री बी इंटू थ्री, तो यहाँ पे थ्री बी बचेगा। क्यों सर थ्री बी बचेगा ना?
जी सर करेक्ट।
three b, and यहाँ पे बी की वैल्यू ज़ीरो है तो ये तो ख़त्म हो जाएगा। हम्म, इक्वल्स टू कितना है यहाँ पे सेवन, तो eight a minus a upon log two plus three b equal to seven, तो एट ए यहाँ पे हो जाएगा seven, seven a upon log two. Problem यहाँ है कि सर यहाँ पे केवल एक कांस्टेंट टर्म बच रहा है, क्या होना चाहिए? देखिए एक बार फिर से बता देता हूँ, यहाँ से हमारे पास ए की वैल्यू वन अपॉन लॉग टू कैसे आएगी। एफ एक्स हमारे पास ए इंटू टू की पावर एक्स प्लस बी है, इसको मैंने डिफरेंशिएट कर लिया f dash x, a into two की power x log two plus zero. F dash x की वैल्यू हमारे पास वन पर दी गई है टू, मतलब दिया है क्वेश्चन में कि f dash one equal to two, मतलब जब आप एक्स की जगह वन डाल रहे हो तो आपके पास वाई की वैल्यू एफ डैश एक्स की वैल्यू टू आ रही है, तो two equal to a into two की पावर एक्स की जगह वन लॉग टू, टू से टू कैंसिल हो गया, ए इक्वल टू आ गया वन अपॉन लॉग टू। और आपका जो प्रीवियस इक्वेशन था ये seven a upon log two, तो सेवन ए की जगह मैं लग दिया वन अपॉन लॉग टू, कर वन अपॉन लॉग टू का स्क्वायर हो गया, plus three b equal to seven, three b equal to seven minus seven upon log two का होल स्क्वायर, जो कि थ्री डालने के बाद नीचे बन जाएगा seven upon three one minus log two का होल स्क्वायर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीरो से लेकर के one, if zero to one tan inverse x upon x d x equals to k, ये लिमिट दी गई है जीरो से लेके pi by two, x upon sine x, x upon sine x. तो आपको बताना है कि यहाँ पर के का मान क्या होगा। यहाँ पर के की वैल्यू हमको बतानी है कि के की वैल्यू क्या होगी। तो लिमिट हमारे पास दी गई है tan inverse x upon x, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करना है स्टार्ट करें, क्योंकि और तो कोई क्लू मेरे को दिख नहीं रहा है। ऑप्शन दिए गए हैं बस मेरे पास, ऑप्शन है पहला है वन, फिर वन बाई फोर, फिर है फोर, और लास्ट ऑप्शन मेरे पास है वन बाई टू। बस इसके अलावा कोई जानकारी नहीं दी गई है कैसे सॉल्व करें। चलिए करते हैं, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। हम टेन इनवर्स एक्स को यदि यहाँ पर टी ले लेते हैं, okay, let tan inverse x equals to t, T, so d t by d x या x equal to tan theta ले लो, ये कह लो, वो भी बात एक ही होती है, मगर x equal to tan theta ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा, क्योंकि one upon one plus x square तो है नहीं यहाँ पे। तो x इक्वल टू हमने यदि यहाँ पे टेन थीटा ले लिया है तो d x by d theta कर देंगे तो टेन थीटा का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर थीटा और डी एक्स इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास sec square theta d theta. Limit change हो जाएगी, जिस समय x की वैल्यू ज़ीरो है उस समय थीटा भी ज़ीरो आएगा, क्योंकि यहाँ से theta is equal to tan inverse x, तो लिमिट चेंज हो जाएगी ज़ीरो पर ज़ीरो और वन पर pi by four. Tan inverse x की जगह टेन इनवर्स टेन थीटा मतलब बच गया थीटा, और x की जगह x की जगह टेन थीटा और ऊपर है डी एक्स की जगह sec square theta d theta. चलिए यहाँ से हम इतने तो आ चुके हैं, theta sec square theta d theta. अब टेन को हम, क्योंकि हमको साइन की टर्म लेकर के आनी है, यदि हम टेन थीटा को फिर से कुछ एक्सप्रेशन माने तो टेन स्क्वायर थीटा का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर थीटा बैठा हुआ है।
सर ये सही है, बस एक काम करते हैं, टेन को साइन कॉस में ब्रेक कर लो और सेक को कॉस में।
हाँ ऐसा, बट सर हम इसको टेन थीटा को यू लेकर के अगेन डिफरेंशिएट क्यों ना करें, क्योंकि हमें साइन एक्स में ले जाना क्वेश्चन को, है ना।
सर वो अपने आप ही आ जाएगा सर, प्लीज एक बार करके देखिए, एकदम आ जाएगा।
देखते हैं सर, तो यहाँ पे ज़ीरो से लेकर के पाई बाई फोर और यहाँ पे थीटा साइन थीटा और यहाँ पे हो जाएगा इंटू में कॉस थीटा ऊपर चला जाएगा और सेक स्क्वायर थीटा है तो कॉस से एक तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना बच गया हमारे पास में, ज़ीरो से लेके पाई बाई फोर ऊपर थीटा बच गया है और नीचे sine theta into cos theta, ठीक है सर,
जी सर।
कॉस थीटा और यहाँ पे डी थीटा। अभी हमारे पास थीटा ऊपर वेरिएबल है, ये है, तो टू का मल्टीप्लाई और टू का डिवाइड कर दें।
करेक्ट।
टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड करने पर ऊपर तो टू है, नीचे two sine theta cos theta, यानी जीरो से लेके पाई बाई फोर, जीरो से लेके पाई बाई फोर थीटा ऊपर है और साइन टू थीटा, यहाँ पे इसको भी टू थीटा कर देता हूँ और डी थीटा कर देता हूँ, ठीक है सर।
जी।
बिल्कुल सही करेक्ट।
और टू थीटा को यदि टी मान लिया जाए तो टू थीटा को यदि मैं टी मान लेता हूँ तो लिमिट चेंज हो जाएगी मेरी जीरो से लेके पाई बाई टू,
जी। जी।
और यहाँ पे बन जाएगा टी और यहाँ पे बन जाएगा साइन टी और डी थीटा भाई two theta is equals to हमने क्या लिया था, टी लिया था, तो d t by d theta is equal to two, तो d theta is equal to d t by two, तो यहाँ पे डी टी और यहाँ पे वन अपॉन टू। तो के की वैल्यू इस तरीके से कंपैरिजन करने पर आ रही है हमारे पास कितनी, वन बाई टू, जो कि करेक्ट आंसर है। Okay, so done, k is equals to one by two, बिल्कुल सही है सर, थैंक यू सर। अच्छा, एक चीज ये देखने लायक है सर कि यदि हम टेन थीटा को यहाँ पर टी लेकर के सब्सटीट्यूट करें फिर से, तो ये क्वेश्चन गलत दिशा में चला जाएगा फिर, है ना,
वापस जहाँ से थे वहीं आ जाएँगे।
वहाँ जहाँ से थे वापस वहीं आ जाएँगे। एग्जैक्टली। चलिए अगला क्वेश्चन ढूंढते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया है f of three minus x. ये मेरे पास एक अनसॉल्व क्वेश्चन बैंक आया है सर, पता नहीं कहाँ से इसको अपन सॉल्व कर रहे हैं, बस ऑप्शंस के पता नहीं आंसर्स भी क्या सही है कि नहीं है। Okay, f three minus x equal to f x है, देन आपसे पूछा गया है वन से लेकर के टू, वन से लेकर के टू एक्स एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी, वन से लेकर के टू एफ एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स इंटू एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, एफ थ्री माइनस एक्स, तो ये मेरे को आइडेंटिटी का सिंपल क्वेश्चन लग रहा है। I is equals to one से लेकर के टू एक्स एफ एक्स है, तो यदि मैं आइडेंटिटी लगा दूं इसमें तो ये हो जाएगा कितना, वन प्लस टू यानी कि थ्री माइनस एक्स और f of three minus x, दोनों को ऐड कर दूं तो two I is equals to one से लेकर के two, three minus x plus x मतलब कि थ्री हो जाएगा, और f x plus f of three minus x. तो हमसे क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया है इसके बारे में, एक्स एफ एक्स के बारे में। One plus three minus x plus three, three minus x plus x, x से एक्स कैंसिल हो गया है, ठीक है। So two I equals to, तो वन से लेके two x f x d x. X कैसे बचेगा सर यहाँ पे, F
F of three minus x आपका एफ है ना सर?
तो टू ऑफ़ एफ़ हो जाएगा ना ये?
तो यहाँ से ये हो जाएगा अपने पास वन से लेकर के टू, ये है थ्री तो रहेगा ही। एक मिनट,
सर एक सेकंड।
एक सेकंड, कहीं मिस्टेक हो रही है सर, इसको नंबर वन है, ये नंबर टू है। सर देखिए यदि हम यहाँ से थ्री माइनस एक्स, ये दोनों को सर अलग अलग जोड़ना पड़ेगा सर, यहाँ से कहीं मिस्टेक हो रही है।
सर एक काम करते हैं इसमें हम लोग थ्री इंटू एफ़ कर लें।
जी बोलिए।
देखो ये f of three minus x है हमारे पास only f by the given condition.
हम्म
तो सेकंड हो जाएगा ये।
तो इसकी जगह अपन यहाँ पे एफ एक्स पुट कर लें। So I is equal to हो जाएगा थ्री माइनस एक्स इंटू यहाँ पे पुट कर लिया जाए एफ एक्स, ठीक है ना।
हम्म।
अब इसको फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर दें क्या?
सर नहीं, सीधा इसको एक्सपेंड कर लो, three into F
exactly, तो यहाँ से इसको यदि एक्सपेंड कर लेते हैं तो ये हमारे पास बन जाएगा three into f x,
minus x into F.
three into f x d x minus integration of x into f x d x. Limit चल रही है वन से लेकर के टू, वन से लेकर के टू। तो हमें ये जो है इस एक्सप्रेशन की हमको वैल्यू चाहिए है,
सर इसको हमने आई बोल दिया है।
ठीक है। इसको आई बोल दिया, इसकी जगह वापस ये चीज़ रिप्लेस कर दें, है ना।
जी सर।
हाँ, इसकी जगह ये वैल्यू रिप्लेस कर देते हैं। एक्चुअली ये भी आई है अपने पास में। सो मैं लिख सकता हूँ I is equal to one से लेकर के two three of f x d x और माइनस आई है तो इधर आकर के ये हो जाएगा आई प्लस आई मतलब two i. So I is equals to three by two one से लेके two f x d x. Sir यही आंसर है, थ्री बाई टू वन से लेके two f x d x. ठीक है सर, करेक्ट।
का लेवल है क्या?
क्या सर?
क्वेश्चन पीजीटी लेवल का है क्या?
हाँ sir, T TGT PGT level के हैं क्वेश्चन सर।
टीजीटी में तो ऐसा हम नहीं पढ़े हैं अभी तक।
क्यों सर, फंक्शन चैप्टर है सर।
हाँ सर हाँ सर।
चलिए देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है area related to circle, area related to curve से। The area bounded by the curve y is equal to x mod x, y is equal to x mod x, x axis x equal to minus one, x equal to plus one. एक कर्व ये है आपके पास, एक है x equal to minus one और एक है x equal to plus one. इसके द्वारा आपको बाउंडेड एरिया निकालना है माइनस वन से लेके प्लस वन में। तो देखिए माइनस वन से लेकर के प्लस वन में x mod x का एरिया हमको निकालना है। तो मॉड एक्स का बिहेवियर हम जानते हैं कि मॉड एक्स इक्वल टू होता है कितना, minus x whenever x is less than zero, और प्लस एक्स होता है whenever x is greater than zero. तो इसको दो पार्ट में आप ब्रेक कर लीजिए, माइनस वन से लेकर के जीरो, तो ये कितना बन जाएगा, माइनस वन से लेकर के जीरो में बन जाएगा minus x square d x, और जीरो से लेकर वन में बन जाएगा एक्स स्क्वायर डी एक्स। चलिए अब देखिए इसका एरिया जो आएगा नेगेटिव आएगा, तो इसका मॉड लगा लीजिए जिससे एरिया आपको नेगेटिव ना मिले, और इसका तो पॉजिटिव है। तो क्या होता है, माइनस का तो मॉड हो गया, चलो एक्स क्यूब बाई थ्री और लिमिट माइनस वन से लेकर के जीरो, मॉड लगा हुआ है, plus x cube by three और लिमिट है कितना, जीरो से लेके वन। तो देखिए कुल मिला के इधर का भी वन बाई थ्री आएगा और इधर का भी वन बाई थ्री आएगा, तो one by three plus one by three answer हो जाएगा टू बाई थ्री। तो ये भी क्वेश्चन हो गया हमारा सॉल्व। ठीक है, क्लियर है सभी को। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ए से लेकर के B f of x, okay, f of x और f x plus f of a plus b minus x, ठीक है। तो कुल मिला के अगर डिनोमिनेटर में आपके पास एक x है और एक जगह इनका प्रॉपर्टी वाला पार्ट जो है a plus b minus x लगा होता है, तो इसका शॉर्ट ट्रिक याद रखिए, इसकी डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक हुआ करती है b upper limit minus lower limit upon two. तो इसकी डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक होती है b minus a by two. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है माइनस वन बाई टू से plus one by two, plus one by two cos x into log of one plus x upon one minus x आपके पास में है, d x equal to k log two. तो आपको बताना है कि k की वैल्यू यहाँ पर क्या होगी। ऑप्शन है zero, <coughs> minus one, minus two, none of these. Zero, minus one, minus two, none of these. तो देखिए हमारे पास जो फंक्शन है, सबसे पहले डाउटफुल स्थिति ये हो रही है कि अगर इसका इंटीग्रेशन ही जीरो हो गया तो सब कुछ जीरो हो जाएगा। तो एफ एक्स इक्वल टू हमारे पास है cos x log of
sir ये फ़ंक्शन है।
हाँ सर, इसी को चेक करा रहा था मैं। Log of one plus x upon one minus x, तो यदि एफ ऑफ माइनस एक्स देखा जाए तो ये हो जाएगा कॉस माइनस एक्स, तो कॉस एक्स ही होता है, और ये हो जाएगा log one minus x upon उन्हीं ऊपर हो जाएगा वन प्लस एक्स और नीचे हो जाएगा वन माइनस एक्स, जिसको हम लिख सकते हैं लॉग ऑफ, इसको पलट करके one minus x upon one plus x की पावर माइनस वन, जिसकी वजह से माइनस वन बाहर आ गया, मतलब ये क्या बन गया माइनस एफ एक्स, और माइनस एफ एक्स मतलब ऑड फंक्शन, ऑड फंक्शन का integration within the same limit zero हो रहा है, तो के का मान कितना हो जाएगा जीरो। क्लियर है सर, ठीक है ना?
जी सर।
Thank you sir. चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द वैल्यू ऑफ इंटीग्रेशन वन से लेकर के e to the power nineteen, one से लेके e to the power nineteen pi into sine pi log x, sine pi into sine pi log x upon x, ये बताना है कि इसका इंटीग्रेशन क्या होगा। हम्म, pi into sine pi log x, तो देखिए साफ दिख रहा है कि पाई लॉग एक्स का इंटी डिफरेंशिएशन कितना होगा, पाई अपॉन एक्स होगा। तो पहले तो हम यही काम कर लेते हैं कि पाई लॉग एक्स को टी ले लेते हैं, तो पाई अपॉन एक्स क्या बन जाएगा डी टी, तो यहाँ से लिमिट भी चेंज होगी, तो ये हो जाएगा साइन टी और यहाँ पे हो गया डी टी, ओके। और लिमिट चेंज कर दीजिए क्योंकि आपने पाई लॉग एक्स को क्या माना था, टी माना था, तो पहले एक्स का वैल्यू वन था, लॉग वन कितना होता है जीरो, और फिर पाई इंटू लॉग एक्स की वैल्यू है ई का पावर नाइनटीन, तो ये हो जाएगा नाइनटीन पाई, उन्नीस पाई, ये हो गया उन्नीस पाई। अब हम जानते हैं कि साइन के एक जीरो से पाई तक का वैल्यू कितना होता है, एरिया का होता है दो, तो उन्नीस है, मतलब फंडामेंटल इंटरवल है ना, यदि देखा जाए तो इसका अब इस इंटरवल तो हालाँकि टू पाई होता है, बट एरिया में एज अ एरिया वो टू काम करता है, तो उन्नीस बार टू मतलब आंसर इसका कितना होगा thirty eight. Okay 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 okay, कुछ मिस्टेक हो रही है ऑप्शन में, थर्टी एट नहीं है, जीरो से लेकर के नाइनटीन पाई तक का ये तो एरिया ही हुआ, कर देते हैं। अच्छा एरिया नहीं पूछा, इंटीग्रेशन पूछा है, लो मैं क्वेश्चन को एरिया में ले गया, अगर यहाँ पे एरिया पूछा होता तो तो सही होता, बट क्वेश्चन में इंटीग्रेशन है तब तो करना पड़ेगा भाई। ओके, तो उन्नीस पाई यहाँ पर बोला गया है, तो ये देखा है आपने एक पाई दो पाई, ऊपर का एरिया प्लस और नीचे का एरिया माइनस, तो ये कैंसिल हो जाएँगे। 19 पाई जो है फाइनली आपके पास कहाँ आएगा, ऊपर की तरफ आएगा, जिसका एरिया होगा दो, तो इसका आंसर कितना आएगा टू। और वैसे सॉल्व करना है तो आप वैसे भी कर सकते हो, साइन का हो जाएगा माइनस कॉस टी, और चलो एक बार सॉल्व करके दिखा देता हूँ एक बार। तो साइन टी का हो जाएगा माइनस कॉस का टी, जीरो से लेकर के 19 पाई, तो माइनस को बाहर छोड़ो, कॉस 19 पाई माइनस कॉस का जीरो, ओके। तो कॉस 19 पाई कितना होता है, देखो ऑड पाई में कॉस होता है माइनस वन, ऑड पाई है तो क्योंकि माइनस वन की पावर एन होता है तो माइनस वन की पावर उन्नीस करोगे तो माइनस वन ही आएगा, और माइनस का कितना हो गया वन, तो minus one minus one minus two, और एक और माइनस लग गया, तो इसका आंसर कितना आ गया फाइनली टू। और बाकी आपका तरीका वो भी है, उन्नीस पाई में पाई पाई के पाई पाई के अठारह कैंसिल हो जाएँगे, केवल उन्नीसवां जो ऊपर आएगा तो आंसर आ जाएगा टू। डन सर, सभी को क्लियर है? ओके, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है जी, देखिए आपके पास क्वेश्चन दिया गया है इंटीग्रेशन जीरो से लेके नाइन्टी नाइन, जीरो से लेकर के नाइन्टी नाइन एक्स है। ओके, एक सेकंड, ये क्वेश्चन कुछ दिख नहीं रहा, थोड़ा वक्त दीजिए।
सर ये क्वेश्चन आप कौन से अनसॉल्व्ड पेपर से ले रहे हैं सर?
सर वो एक टेस्ट सीरीज चलती है,
ओके।
एक पोर्टल टेस्ट सीरीज चला रहा है, वहाँ की टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन पेपर है सर, ये उनके ऐप पे ही चल रहा है ये पेपर।
कौन सी पोर्टल है?
एक मिनट में आपको नाम बताता हूँ सर, सर पी डब्ल्यू। देखिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, द वैल्यू ऑफ जीरो से लेकर के नाइन्टी नाइन, जीरो से लेके नाइन्टी नाइन और e to the power, e to the power x minus greatest integer x, e to the power x minus greatest integer x, और आपको बोला गया है where x denote the greatest integer function, मतलब जहाँ पे एक्स जो है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, महत्तम पूर्णांक फलन, तो आपको इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है ना, आपको इसकी वैल्यू बतानी है।
तो देखिए, हाँ बहुत अच्छा सर, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर आपने बताया है। नहीं सर 99 आपने कहा है, थोड़ा रुक जाइए सर एक मिनट। इसमें चार ऑप्शंस हैं, है ना, 100 भी है, 99 है, 101 भी है। सबसे पहले मैं बताऊं आपको कि यहाँ पर जो फंक्शन है x minus greatest integer x और x minus greatest integer x को हम लिखते हैं, क्या लिखते हैं sir? Fractional part. X minus greatest integer x को हम क्या लिखते हैं sir? Fractional part x. Clear है ना सर? ओके। तो x minus greatest integer x जो होता है वो फ्रैक्शनल पार्ट हुआ करता है, और फ्रैक्शनल पार्ट का जो टाइम पीरियड होता है वो होता है वन। तो फ्रैक्शनल पार्ट का जो टाइम पीरियड हुआ करता है वो हुआ करता है वन। तो अब हमें यहाँ पे ये समझने की ज़रूरत है, जैसे मैं रख दूँ यहाँ पे जीरो से लेके 99 और ये बन गया e की power fractional part function x। अब आप लोग ये समझो कि अगर आपके पास कोई फंक्शन है जीरो से लेके मान लो वो उसमें एन बार उसका टाइम पीरियड रोटेट हो रहा है और वो एफ एक्स है, और जहां एफ एक्स का टाइम पीरियड कितना है, टी है, एफ एक्स का टाइम पीरियड टी है और इसका ये एन बार रोटेट हो रहा है, तो बड़े मजे के साथ आप जो है एन को बाहर ले आओ, तो जीरो से लेकर के टी और एन कहाँ हो जाएगा बाहर, और ये एफ एक्स। एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है, आप लोग नोट कर लो, ये बहुत काम में आएगी प्रॉपर्टी। तो ये क्या हो जाएगा, देखो फ्रैक्शनल पार्ट का जो टाइम पीरियड होता है हमारे पास वो कितना होता है, वन होता है। तो ये 99 आ जाएगा बाहर और ये हमारे पास कितना बन जाएगा, जीरो से लेके वन। ओके, 99 आ गया बाहर और ये बन गया जीरो से लेके वन, और जीरो से लेके वन तक में हमारे पास क्या आ गया, ये ई की पावर। अब देखिए जीरो से लेके वन तक में हमारे पास ये फंक्शन क्या बचेगा, जीरो से लेके वन तक में हमारे पास ये फंक्शन बचेगा ई की पावर एक्स। एक सेकंड यहाँ पे थोड़ा सा रुकिए, x minus, okay yes right. देखिए यहाँ पे क्या था हमारे पास, इसको छोड़ दो अभी, आप ये चीज़ नहीं लिखेंगे यहाँ पे अपन, इसको यही रहने दो, x minus greatest integer function x। अब आप देखिए जीरो से लेके वन के बीच में अगर आप ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू पुट करोगे तो जीरो से लेके वन के बीच में ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होता है, जीरो, क्योंकि zero point one, zero point two ये सब किस पे टूटते हैं, जीरो पे टूटते हैं। तो ये जो पर्टिकुलरली ये वाला पार्ट है ये हो जाएगा 99 और ये जीरो से लेके वन और ये हो गया जीरो, तो अपने पास केवल कितना बचा, ई की पावर एक्स। अब आइए इंटीग्रेट कर देते हैं, तो 99 ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन कितना आएगा, ई की पावर एक्स ही आएगा, और ई की पावर एक्स मतलब ई की पावर वन और माइनस ई की पावर जीरो, तो आंसर आएगा सर इसका 99 ब्रैकेट में ई माइनस वन। ठीक है सर, हाँ सर, इसमें ऑप्शन जो आपने कहा था सर 99 भी था, बट इसका करेक्ट आंसर 99 ई माइनस वन है। जी सर। तो मित्रों एक प्रॉपर्टी मैं फिर से बोलूँगा यहाँ पे कि एक प्रॉपर्टी आप लोग नोट कर लीजिए। तो एक प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट जो आज हमने बताई है उसको नोट कर लीजिए। वो प्रॉपर्टी क्या है, जीरो से लेकर के एन टी तक अगर आपका एफ एक्स वेरी हो रहा है तो आप इसे लिख लेंगे एन, ओके, और क्या बन जाएगा अपने पास, एन टाइम्स ऑफ जीरो से लेकर के टी एफ एक्स का डी एक्स। बट कब, यदि एफ एक्स का टाइम पीरियड जो है वो क्या होगा, टी होगा, तो ये ऐसा होगा। एक बात। और दूसरी बात हमने क्या बताई आपको, दूसरी बात हमने बताई कि x minus greatest integer x का जो आवर्त होता है, जो टाइम पीरियड होता है, वो कितना होता है, वन होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हमने आपको बताई, इस पर बेस्ड हमने क्वेश्चन कर लिया एक। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, x की पावर जिस zero to one, integration I is equals to zero to one x into one minus x की पावर नाइन्टी नाइन का डी एक्स क्या होगा। ओके, जीरो से लेके one x into one minus x की पावर नाइन्टी नाइन का इंटीग्रेशन क्या होगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए तो प्रॉपर्टी लगेगी I is equals to zero to one, ये बन जाएगा वन माइनस एक्स और ये क्या बन जाएगा one minus one plus x, क्योंकि एक्स की जगह वन माइनस एक्स पुट करेंगे तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे डी एक्स आ गया होल पावर नाइन्टी नाइन। अब मैं यदि दोनों को ऐड करता हूँ तो देखिए क्या हो जाएगा, दोनों को ऐड करने पे two I is equal to zero to one एक मेरे पास है x into one minus x की पावर नाइन्टी नाइन और एक मेरे पास है plus one minus x into x की पावर नाइन्टी नाइन। हम्म, ना ना ना, इसको यहाँ से ना किया जाए, इसको तो अपन और बेहतर ऊपर से सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पर लाने की ज़रूरत ही नहीं है। सीधे मल्टीप्लाई कर दें सर तो बहुत आराम से हो जाएगा ये तो। तो i is equal to zero से लेके वन, ये है one minus x into x की power ninety nine d x. तो i is equal to zero to one, ninety nine x की पावर नाइन्टी नाइन माइनस एक्स की पावर हंड्रेड। अब ठीक होगा आई थिंक सर। अब चलिए इसको सॉल्व कर देता हूँ मैं। तो i is equal to x की पावर नाइन्टी नाइन यानी hundred upon hundred minus x की पावर एक सौ एक बटे एक सौ एक। लिमिट पुट कर दीजिए, जीरो का तो कोई होगा नहीं, कुछ हो नहीं सकता है। आंसर इसका आ जाएगा one upon hundred minus one upon hundred and one. Okay, solve कर लेंगे तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा दस हज़ार एक सौ और एक सौ एक माइनस सौ, क्योंकि प्राइम नंबर है एक सौ एक, तो एक सौ एक माइनस सौ बराबर एक, तो आंसर आ गया कितना एक बटे दस हज़ार एक सौ। क्लियर है सभी को?
जी सर।
जी। चलिए अगला क्वेश्चन। एक क्वेश्चन तो बहुत स्टैंडर्ड रिजल्ट वाला यहाँ पे दिया हुआ है, वो यदि किसी ने किया हो, साइन बता देता हूँ, लिख देता हूँ, मगर उसको बहुत टाइम लगेगा उसको कराने में, तो मैं उसको लास्ट में कराऊँगा या किसी और दिन कराऊँगा। A n equals to zero से लेके pi sine of two n minus one into x upon sine x, ये डी एक्स है। तो इसमें बोल ये ए एन है, ये ए एन है, तो और बोल रहा है बताइए कि A one A two A three वो किस सीक्वेंस में होंगे। तो क्या करना, पहले हमें, पहले हमें इसका पूरा इंटीग्रेशन करना पड़ता है और इंटीग्रेशन करने के बाद हमें इसका ए एन का आंसर एक फंक्शन के रूप में निकालना पड़ता है। उसके बाद में हमें पता पड़ता है कि A one A two A three क्या होगा। ओके, तो, तो ये थोड़ा मुश्किल है, तो अभी इसको नहीं करेंगे क्योंकि इसमें तीन पेज का सवाल है, काफ़ी लंबा समय लग जाएगा। अभी अपन ऑब्जेक्टिव ज़्यादा ऐसे फोकस कर रहे हैं जिनके आंसर जल्दी जल्दी आ जाएं। आइए अगला क्वेश्चन उठाते हैं, मैंने बता दिया जानकारी के लिए, उसको बाद में अपन देख लेंगे कभी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Value of zero to n Zero to n mod x d x, where mod x नहीं है, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, जहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन जो है डिनोट कर रहा है किसको, वही ग्रेटेस्ट, ये बॉक्स एक्स डिनोट कर रहा है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को। आइए तो देखते हैं कैसे सॉल्व होगा ये। अगर मैं जीरो से वन से लेकर के इसको सॉल्व करूँ मॉड एक्स डी एक्स, फिर वन से लेकर के टू और फिर टू से लेकर के थ्री, ऐसे करते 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 लास्ट में कितना हो जाएगा एन माइनस वन से लेके एन। तो ये वाला कहाँ पे टूटेगा, देखिए ध्यान से, ये वाला टूटेगा जीरो पे, तो जीरो का तो इंटीग्रेशन जीरो होता है, ओके। फिर ये वाला कहाँ पे टूटेगा, देखिए वन से लेके टू, वन से लेके टू वाला किस पे टूटेगा, वन पे टूटेगा, ओके। और वन का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा एक्स, और लिमिट कितनी लग जाएगी वन से लेके टू। फिर ये कहाँ पे टूटेगा, ये देखिए टू पे टूटेगा, तो टू बाहर आ जाएगा और यहाँ पे एक्स आ जाएगा और लिमिट लग जाएगी टू से लेके थ्री। फिर अगला वाला थ्री, थ्री पे टूटेगा, थ्री बाहर आ गया और थ्री का डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स और लिमिट बन गई कितनी भाई साहब, थ्री से लेके फोर। ऐसे ऐसे करते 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 लास्ट वाला भी क्या बाहर आएगा, देखो जब आप दूसरी बार करते हो मतलब लोअर लिमिट आपके पास हर बार बाहर आ रही है, तो लास्ट में क्या आएगा, एन माइनस वन बाहर आएगा, ओके। और x की लिमिट कितनी, n से लेके एन माइनस वन से लेके एन। चलो तो सॉल्व करें इसको, अपर लिमिट लोअर लिमिट लगाओ, तो जीरो प्लस एक्स की जगह टू और माइनस का वन। तो हर बार देखो डिफरेंस करने पर कितना आ रहा है, वन ही आ रहा है, तो हर बार डिफरेंस करने पर वन आ रहा है, तो जीरो प्लस पहली बार डिफरेंस करने पर वन आया, फिर टू इंटू वन टू ही हो जाएगा, तो plus two plus three plus up to up to कितना होगा एन माइनस वन। तो भाई साहब हमारे पास क्या है, ये एन माइनस वन प्राकृत संख्याओं का योग है। एन प्राकृत संख्याओं का योग होता है n into n plus one by two. The sum of the n natural number become n into n plus 1 by 2, but, uh, now we have n minus 1 natural number, so in place of n we will put n minus 1 natural number, n minus 1 plus 1 upon 2, 1 1 get cancelled out and answer is n minus 1 into n upon 2। है क्या? बिल्कुल है, option number B is correct option, n into n minus 1 by 2। बोलिए सभी को क्लियर है अच्छे से? अच्छा क्वेश्चन था ये, क्लियर हुआ सबको? बोल दो भाई
जी सर करेक्ट बिल्कुल।
जी। Okay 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 okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Next question is minus pi by two से लेके pi by two, integration minus pi by two से लेके plus pi by two, sine log of, sine log of x plus under root x square plus one. तो देखिए लॉग में अगर एक माइनस आ जाएगा तो वो बाहर आ जाता है और साइन माइनस थीटा, तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास ये कैसा फंक्शन आएगा, आपके पास ये आएगा ऑड फंक्शन, ठीक है ना। आपके पास ये एफ एक्स है और जब आप इसको एफ माइनस एक्स निकालोगे, एफ एक्स इक्वल टू कितना है आपके पास में log of x plus under root x square plus one, ठीक है। तो एफ माइनस एक्स कितना हो जाएगा आपके पास में, log of under root x square plus one को तो आगे लिख लो क्योंकि माइनस एक्स का फर्क पड़ेगा नहीं, बट आगे वाला प्लस माइनस हो जाएगा। अब आप एक काम करिए, अब आप इसमें रेशनलाइज कर दीजिए, तो ऊपर में under root x square plus one plus x और नीचे under root x square plus one minus x का मल्टीप्लाई कर दिया, तो देखो क्या हो गया, log a plus b a minus b a square minus b square x square plus one minus का एक्स स्क्वायर, और ये कितना हो गया एक्स स्क्वायर प्लस वन और माइनस का एक्स, इससे ये कैंसिल हो गया। अब देखो यहाँ पे एक मिनट जी, क्वेश्चन में प्लस तो था, बिल्कुल था क्वेश्चन में plus, x square plus one minus का एक्स, नीचे ऊपर माइनस एक्स है तो नीचे प्लस का करना पड़ेगा, यस ये गलती थी तो प्लस है, अब ठीक हो गया। देखिए तो अब ये देखिए यहाँ पे ये log one upon x square plus one plus x है, यदि मैं इसको ऊपर ले जाऊँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ, minus log under root x square plus one और प्लस का कितना एक्स, और साइन जो होता है माइनस साइन को बाहर फेंक देता, मतलब कुल मिला के ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ऑड फंक्शन, और we can say in Hindi विषम फलन, और विषम फलन का कितना होता है समाकलन, शून्य होता है, तो इसका आंसर आएगा भाई लोगों शून्य। बोलिए मित्रों, सबको क्लियर है बढ़िया से? <clears throat> क्लियर है सबको? बोल तो दो भाई। तो पिछला क्वेश्चन देखा सर आपने, नहीं देखा? किशोर सर?
सर मैंने देख लिया जी।
ठीक है सर, थैंक यू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अपने पास में डिटर्मिनेंट का क्वेश्चन है, और डिटर्मिनेंट का एक क्वेश्चन आया है f x equal to minus sine x, ये है माइनस एक्स है, और यहाँ पर है कॉस एक्स और ई की पावर एक्स, ठीक है, और यहाँ पे है माइनस साइन एक्स और ये है एक्स स्क्वायर और ये है सेक एक्स और यहाँ पर क्या है ये, ये है माइनस टेन एक्स और ये है वन और ये है टू। ये हमारे पास कोई फंक्शन दिया हुआ है। ओके, चलिए अब आपसे ये बोला जा रहा है कि ये जो फंक्शन है इसका इंटीग्रेशन आपको बताना है माइनस पाई बाई टू से लेकर के प्लस पाई बाई टू से लेकर के माइनस पाई बाई टू से plus pi by two f x d x. तो देखो एक चीज़ आपके मन में आई होगी कि हम इसको पूरा हल कर लें, एक तो चीज़ ये आ रही होगी कि हम इसको पूरा हल कर लें, दूसरी चीज़ हमारे मन में ये आ रही है कि हम x की जगह माइनस एक्स रख दें, ठीक है ना, x की जगह हम जो हैं वहाँ पे हम माइनस एक्स रख दें और x की जगह माइनस एक्स रखने के बाद हम चेक करें कि इस फंक्शन के क्या हाल है। तो चलो भैया मैंने x की जगह माइनस एक्स रखा तो ये क्या बन गया सारणिक मेरे पास, ये बन गया x, ये बन गया साइन एक्स और ये क्या बन गया, ये बन गया टेन एक्स और ये हो गया कॉस एक्स और ये हो गया एक्स स्क्वायर और ये क्या होगा अपने पास में, ये तो वन ही रहेगा, ठीक है। और e की पावर x, e की पावर x ही रहेगा, e की पावर माइनस एक्स हो जाएगा, सेक माइनस एक्स तो सेक एक्स ही होता है, और, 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 और e की पावर माइनस एक्स और क्या होगा, टू तो टू ही रहेगा। अब इसको देख करके हम कैसे अंदाज़ा लगाएँ कि ये ऑड फंक्शन है, सोचिए ज़रा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 है cos root x d x का इंटीग्रेशन हमको करना है। पाँच ऑप-, चार ऑप्शन दिए गए हैं कॉस रूट एक्स का डी एक्स, ठीक है ना। तो क्या किया जाए सर इसमें बताइए, कॉस रूट एक्स के डी एक्स करने के लिए सबसे पहले मैं रूट एक्स को टी मान लेता हूँ क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरी रूट एक्स है। तो रूट एक्स को मैंने टी मान लिया तो d t by d x is equal to हो जाएगा one upon two root x, ठीक है। तो d x is equal to two root x और कितना हो जाएगा डी टी। तो यहाँ से मेरे पास integration I is equal to cos t और डी एक्स की जगह इंटू टू रूट एक्स को टी लिया है टू टी और यहाँ पे हो गया डी टी। टू मैंने बाहर ले लिया और ये बन गया मेरे पास टी कॉस टी। तो आई लेट से फर्स्ट इनवर्स लॉगरिथमिक अलजेब्रिक और ये हो जाएगा ट्रिग्नोमेट्रिक सेकंड फंक्शन पे। आइए इसको डिफरेंट इंटीग्रेट कर दें, टू Multiply by first function t into integration of second function cos t का होता है sine t minus integration of differentiation of first function into integration of second function cos t का साइन टी का होल इंटीग्रेशन। तो टू टी की जगह रूट एक्स है और ये हो गया साइन रूट एक्स हो गया, और यहाँ से टू खुलेगा तो टी उसके पास आ जाएगा। हम्म, ये रूट एक्स था भाई, माइनस हो जाएगा टू और साइन टी का हो जाएगा माइनस कॉस टी, तो टू यहाँ पे आ गया कॉस और रूट एक्स। तो आंसर इसका कितना आ रहा है, two under root x sine x plus cos root x plus c. Correct answer है भाई। हम्म, चलिए ये भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि इंटीग्रेशन दिया गया है, if f is a continuous periodic function with period T. कह रहा है कि एफ जो है एक कंटिन्यूअस पीरियोडिक फंक्शन, सतत पीरियोडिक फंक्शन है, ठीक है ना, सतत आवर्ती फलन है और पीरियड टी है, मतलब क्या कंडीशन लगेगी, एफ एक्स प्लस टी बराबर है एफ एक्स आएगा। तो हमसे कहा जा रहा है कि टू टी से लेके alpha plus two T, two T से लेके अल्फ़ा प्लस टू टी और एफ एक्स डी एक्स का मान कितना होगा। तो ध्यान से देखिए कि लिमिट के बीच में कितने टाइम पीरियड इन्वॉल्व हैं, उतने बार अपन उसको लेकर के कर देंगे जीरो से लेके टी तक का। तो देखिए अपर लिमिट है अपने पास अल्फ़ा प्लस टू टी और लोअर लिमिट है अपने पास कितना टू टी, तो टू टी से टू टी कैंसिल हो गया, मतलब कितना इन्वॉल्व है अल्फ़ा। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, जीरो से लेकर के alpha f x d x, okay, zero से लेके अल्फ़ा और एफ एक्स डी एक्स। तो क्वेश्चन आया था कि ये जो है ये किस पर निर्भर करेगा। पहला है, पहला ऑप्शन है डिपेंड्स ऑन अल्फ़ा, अल्फ़ा पर डिपेंड करेगा। दूसरा is independent on T, T पर इंडिपेंडेंट होगा, ओके। फिर अगला ऑप्शन है, अगला ऑप्शन है डिपेंड्स ऑन टी, तो भैया टी पे तो डिपेंड कर नहीं रहा है, एंड इंडिपेंडेंट ऑन अल्फ़ा, और कह रहा है इंडिपेंडेंट है अल्फ़ा से। तो देखिए करेक्ट आंसर इसका क्या है, ये अल्फ़ा पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि जब इसके लिमिट ऑफ सॉल्व करोगे तो अल्फ़ा पुट करना पड़ेगा, तो किस पे डिपेंड करेगा, अल्फ़ा पे डिपेंड करेगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डिपेंड्स ऑन अल्फ़ा। यहाँ पे लिमिट टू टी है तो टू टी से अल्फ़ा, ठीक है, करेक्ट। देखिए यहाँ पे लिमिट टू टी से लेके अल्फ़ा प्लस टू टी हो गई ना, इसके कारण ये चमत्कार हो गया, उसे अल्फ़ा पर ही डिपेंड करना पड़ा, क्योंकि इसका जो फंडामेंटल टाइम पीरियड जो था वो टी था। यस, डन सर, क्लियर है?
जी सर।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है जीरो से लेके वन ई की पावर एक्स की power four. Question number twenty, zero से लेके वन ई की पावर एक्स की पावर फोर। हम्म, ई की पावर एक्स की पावर फोर। क्या है ऑप्शन? ऑप्शन दिया गया है आपको ए लेस देन वन होगा, ऑप्शन नंबर बी दिया गया होगा इज ग्रेटर देन ई होगा, ऑप्शन नंबर सी दिया गया होगा lies in one to E, और चौथा ऑप्शन है आपके पास में नन ऑफ दीज। चलिए इंटीग्रेशन का गजब कंसेप्ट इस्तेमाल हुआ है यहाँ पे। अब बताना है आपको कि ये कहाँ से कहाँ तक जाएगा। ओके, देखिए इसको कैसे कर सकते हैं हम। यहाँ पर जो x की वैल्यू है वो जीरो से लेके वन के बीच में है। ओके, x की वैल्यू जो है जीरो से लेके वन के बीच में है, तो x की पावर चार जो होगा वो कहाँ से कहाँ लाई करेगा, जीरो से लेके वन के बीच में लाई करेगा। जीरो से लेके वन के बीच में x की वैल्यू है तो x की पावर फोर कहाँ से लाई करेगी, जीरो से लेके वन के बीच में लाई करेगी। अब क्योंकि e धनात्मक है और साथ ही साथ वन से भी बड़ा होता है, तो अगर सबकी पावर में e, e सबकी पावर में दे दोगे तो ऑर्डर नहीं बिगड़ेगा। तो e की पावर जीरो से बड़ा होगा e की पावर x की पावर फोर से बड़ा होगा e की पावर वन, सॉरी लेस होगा, मतलब e की पावर फोर इससे लेस होगा e की पावर वन से, ठीक है ना।
सर सी ऑप्शन है क्या?
तो करेक्ट आंसर सर बिल्कुल सही है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि भाई ये जो है इसका आंसर क्या होगा, तो अब इसको इंटीग्रेट अपन को करना है। तो यदि अपन इसको इंटीग्रेट कर देंगे तो देखिए ये अपने पास में क्या है, वन है, e की पावर जीरो कितना होता है वन, वन डी एक्स, और लिमिट कितनी है, जीरो से लेके वन, इंटीग्रेट कर दो। ये क्या हो जाएगा अपने पास, जीरो से लेके वन ई की पावर एक्स की पावर फोर डी एक्स, और ये क्या अपने पास, ये है ई और लिमिट है जीरो से लेके वन डी एक्स, ठीक है ना। तो हमारे पास यहाँ पर जो इसका मान आएगा वो कितना आएगा, lies in one to E, यहाँ पर जो मान आएगा हमारे पास lies in one to E, ठीक, एग्जैक्टली। आप इसको सॉल्व कर लीजिए तो वन डी एक्स कितना आएगा, वन ही आएगा, ये तो अपना फंक्शन है जो भी है, और ये कितना आएगा, ई कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, और वन का कितना हो जाएगा एक्स, तो लिमिट लगाने पर एक्स की कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगा। तो कुल मिलाकर के इसका मान जो है वन से लेके ई के बीच में लाई कर रहा है। बहुत तगड़ा क्वेश्चन। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर <coughs> ट्वेंटी वन। क्या कह रहा question number twenty one, the value of zero to greatest integer x, the value of zero to greatest integer x five की पावर एक्स अपॉन फाइव की पावर ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स। चलो भाई, तो ये क्या हो जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं, ये zero to greatest integer x है और ये हो जाएगा हमारे पास five x minus greatest integer x. Okay, बहुत बढ़िया। तो अब देखिए जी, यहाँ पर x minus greatest integer x का जो टाइम पीरियड होता है वो कितना होता है, वन होता है। X minus greatest integer x का जो टाइम पीरियड होता है वो कितना हुआ करता है, वन हुआ करता है, ठीक है ना। और यहाँ पर ग्रेटेस्ट इंटीजर x के साथ में क्या मल्टीप्लाई है, हम्म,
सर वही पहला वाला प्रॉपर्टी लगा देंगे इसमें।
हाँ सर
ये का वन हो गया ना सर, तो ये बॉक्स है बाहर आ जाएगा zero to one five की पावर एक्स डी एक्स।
जी, बिल्कुल सही। तो देखिए ये जो है इसका क्योंकि जो टाइम पीरियड है, बहुत अच्छा, तुरंत आपने इस क्वेश्चन को क्लिक कर लिया सर, वेरी नाइस। इसका टाइम पीरियड वन है और देखिए ये वन का कितने गुना है, ये वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स गुना है, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स बाहर आ जाएगा, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स जो है इसका बाहर आ जाएगा और ये क्या बन जाएगा, जीरो से लेके वन, जीरो से लेके वन बन गया ये, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, जीरो से लेके one, five x minus greatest integer x, okay ये लो। अब इसको आप सॉल्व कर लो तो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स तो बाहर बैठे ही हुआ है, जीरो से लेके वन, जीरो से लेके वन के लिए ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स कितना हो जाता है भाई, जीरो हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी आ गई, फाइव की पावर एक्स ही ओनली बचेगी। तो चलिए सॉल्व कर देते हैं। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स बाहर रहेगा और ये क्या हो जाएगा, फाइव की power x upon log five, log five integration zero to one, समय आ चुका है लिमिट रखने का। Greatest integer x upon log five, upper limit है वन, लोअर लिमिट है जीरो, तो फाइव की पावर वन हो जाएगा फाइव और माइनस फाइव की पावर जीरो यानी कि वन। ओके, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, five upon log five minus one upon log five, तो कितना आएगा फोर। तो greatest integer x into four upon log five. ठीक है सर, क्लियर है?
जी sir.
हम्म, greatest integer x minus sorry into four upon log five, यही आंसर है इसका करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। क्या कह रहा है question number twenty two, area of the region bounded by the curve y equal to e की power x, x equal to zero and y equal to e. लो भाई, आपके पास जो क्वेश्चन दिया गया है वो आपके पास एरिया निकालने के लिए दिया गया है। Area of the region bounded by the curve y equal to e की power x, x equal to zero and y equal to e. देखो x इक्वल टू जीरो मतलब वाई एक्सेस। ओके, ये देखिए इस तरीके से ई की पावर का ग्राफ जाता है, क्योंकि ये है एक्सपोनेंशियल ग्राफ। ठीक, अब हमें निकालना है x इक्वल टू जीरो मतलब कि y एक्सिस और y equal to e, y equal to e। देखिए यहाँ पे y इक्वल टू कितना होता है वन, और यहाँ पे y इक्वल टू कितना होता है e। ठीक, तो हमें इसका ग्राफ निकालना है y एक्सिस के साथ y इक्वल टू ई तक का। तो, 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 तो X equal to zero और y इक्वल टू ई। तो ये देख लीजिए कि यदि मैं dx करता हूँ, यदि मैं यहाँ पे dx करता हूँ x इक्वल टू ज़ीरो पे y की वैल्यू निकाल लो, तो y की value x equal to zero पे at x equal to zero y equal to e की पावर ज़ीरो मतलब वन। तो मेरे पास x की एक वैल्यू वन है, ठीक, मेरे पास x की एक वैल्यू वन है। बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये है सर कि ये with the line x equal to zero बोल रहे हैं, मतलब y एक्सिस के साथ का एरिया बोल रहे हैं। Area of the region bounded by the curve y equal to e की power x and the line x equal to zero and y equal to e। तो हम ये समझ लें कि जो y इक्वल टू ई है, यदि हम y की वैल्यू e रख दें, चलिए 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 समझ गए, थोड़ा क्वेश्चन घुमा रहा अपन को। अगर हम y की वैल्यू e रख दें तो e इक्वल टू ई की पावर x मतलब x इक्वल टू वन, मतलब हमको जो एरिया निकालना है वो x इक्वल टू ज़ीरो से लेके x इक्वल टू वन के बीच का, मतलब ये x इक्वल टू ज़ीरो है और ये x इक्वल टू वन है, तो हमको यहाँ तक का एरिया निकालना है। चलिए तो आ जाएगा आंसर e की पावर x और ज़ीरो से लेके one, so so simple answer इसका कितना हो जाएगा e minus one. Done sir, clear है?
जी सर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 23, यदि समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल अल्फा कॉमा बीटा है, आपके पास इक्वेशन है a x square plus b x plus c equal to zero, इसके रूट्स आपको दिए गए हैं अल्फा कॉमा बीटा, तो बताइए वह समीकरण बताइए जिसके मूल one upon alpha plus beta and one upon alpha plus one upon beta है। तो आपको वो समीकरण बताना है जिसके मूल one upon alpha plus beta और one upon alpha plus one upon beta है। तो ठीक है, हमारे पास इस समीकरण के मूल अल्फा और बीटा दिए गए हैं और आपको वो समीकरण बताना है जिसके मूल one upon alpha and one upon alpha plus one upon beta है। ऑप्शन काफ़ी बड़े दिए गए हैं, जो कि लिखना यहाँ पे संभव नहीं है, तो मैं सीधे हल करता हूँ। देखिए इस यहाँ से अल्फ़ा प्लस बीटा का मान कितना है भाई साहब, माइनस बी अपॉन ए, और अल्फ़ा इंटू बीटा का मान यहाँ से कितना है, सी अपॉन ए। ठीक, तो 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 हमारे को क्या है, ये मूलों का योग चाहिए है, तो यदि हम इन सबको जोड़ दें, so one upon alpha plus beta plus अगला मूल है one upon alpha plus one upon beta equal to, चलो सॉल्व करते हैं इसको। देखो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन अपॉन अल्फ़ा, इधर लिखता हूँ one upon alpha plus beta plus alpha plus beta upon alpha beta, ये हो गया। ठीक, अब देखिए अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस बी अपॉन ए, तो इसको उलट दोगे one upon alpha plus beta, तो ये हो जाएगा माइनस ए अपॉन बी।
बता दूँ।
जी sir,
Six x square minus eleven x plus three है
six x square minus eleven x plus three, क्या sir?
Equals to zero.
Sir answer जिसका है ए और बी के टर्म्स में है, इसमें वाई एक्स वो तो है ही नहीं ना, इसमें ए और बी की वैल्यू।
ओके हाँ तो एक सेकंड बता रहा हूँ।
हम्म हाँ, तो ये माइनस ए अपॉन बी और ये हो जाएगा कितना, माइनस बी अपॉन ए हो जाएगा सी अपॉन ए, ए से ए कैंसिल, तो माइनस ए अपॉन बी और माइनस बी अपॉन सी। इसको सॉल्व करके आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा माइनस कॉमन लेके ए सी माइनस का मतलब प्लस का B square upon B C, ये आ गया इसका पहला मूल। अब इनका गुणन कर दो, अगला प्रोडक्ट जो निकालना है वो क्या होगा, one upon alpha plus beta into one upon alpha plus one upon beta. ये थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा तो हम क्या लिख देंगे, one upon alpha plus beta, ऊपर आ गया alpha plus beta upon alpha beta, ये कैंसिल हो गया। So one upon alpha beta मतलब वन अपॉन सी अपॉन ए यानी ए अपॉन सी। चलिए अब समीकरण बनाता हूँ, x square minus sum of the zeros, तो माइनस माइनस प्लस, ओके, यहाँ पे क्या आ जाएगा A C plus B square upon में बी सी, और फिर एक्स आएगा और फिर plus product of the roots कितना हो गया, प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स से हो गया A upon C equal to zero. चलिए सॉल्व कर लें इसको, तो आंसर आ रहा है B C x square plus A C plus B square into x और plus A B equal to zero. This is your answer. Clear sir?
Ji sir.
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि x, y और z वास्तविक तथा अलग अलग हैं, मतलब x is not equal to y and y is not equal to z। X, y और z जो हैं वास्तविक और अलग अलग हैं, तो आपको बताना है कि एक फलन आपके सामने है u बराबर x square plus four y square plus nine z का square minus six x minus six y z, six y z minus three z x और माइनस टू एक्स वाई क्या होगा। पहला ऑप्शन है ज़ीरो, दूसरा ऑप्शन है नॉन निगेटिव, नॉन निगेटिव मतलब धनात्मक, तीसरा ऑप्शन है नॉन पॉजिटिव मतलब ऋणात्मक, और चौथा ऑप्शन है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। आइए देखिए मैं इसको लिखता हूँ, ये है x का स्क्वायर, क्या सर
बी ऑप्शन।
ठीक देखते हैं सर, ये है टू वाई का स्क्वायर और ये है थ्री जेड का स्क्वायर माइनस, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ सर, सिक्स वाई जेड को, सिक्स वाई जेड को मैं क्या लिख सकता हूँ बताइए सर। सिक्स वाई जेड को मैं लिख सकता हूँ टू इंटू, इसमें वाई भी इन्वॉल्व है जेड भी इन्वॉल्व है, हम्म क्या तो होल स्क्वायर बनाया जाए सर,
सर बिल्कुल सर।
होल स्क्वायर इसको बनाया जाए तो x और y के साथ इसको ले लिया जाए, है ना, बट तब भी प्रॉब्लम होगी सर। चलिए करते हैं एनीवे,
सर इसमें एक काम करते हैं,
बताइए।
देते हैं फॉर्मूला बन जाएगा हाफ ऑफ ए फॉर्मूला बन जाएगा half of A minus B का होल स्क्वायर बी माइनस सी का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर।
हम्म हाँ, half of A minus B का whole square B minus C का स्क्वायर, तो मगर सर ये तो सपोर्ट नहीं कर रहे हैं ना, six y z thirty, thirty two three z x,
Okay
वो सपोर्ट करने चाहिए सर, तब होता है वो।
इसमें क्या करेंगे, हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे पूरे सिस्टम में और दो से डिवाइड।
हम्म दो से पूरे सिस्टम में, यस। तो चलिए दो से यहाँ पे मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड को तो दिखाना पड़ेगा, और two x square plus eight y square plus eighteen z square minus बारह एक्स वाई बारह y z minus three two जा जेड एक्स और माइनस टू टू जा फोर एक्स वाई।
तीन सी स्क्वायर
चलिए ये हो गया u equal to one upon two. अब इसको x square plus x square दो बार, y square plus four y square plus four y square, तो x square plus x square plus four y square plus four y square plus nine z square plus nine z square, ठीक है सर।
माइनस, अब देखिए जो y और z की जोड़ी बन रही है बारह, यानी टू इंटू छः है ना, और y में फोर है और इसमें थ्री है, बन जाएगा सर। तो टू इंटू सिक्स है तो मतलब कि थ्री जेड चाहिए है और टू वाई चाहिए है, बिल्कुल सही। और माइनस टू है, जेड एक्स है, जेड में कितना चाहिए, थ्री जेड चाहिए है और एक्स में कुछ भी नहीं चाहिए है, तो ये हो गया। और माइनस टू एक्स में कुछ नहीं चाहिए है और वाई में टू वाई चाहिए है, एग्जैक्टली। तो ये हमारे पास u equal to one upon two A square, A square minus two A B plus B square, मतलब ये हो गया x माइनस थ्री जेड का होल स्क्वायर, ठीक है sir, plus x minus two Y का whole square plus x y
Two y two y minus.
two Y minus three Z का होल स्क्वायर। ये लिखिए, पूरा का पूरा एडजस्ट हो गया सर।
Yes sir.
अब सर ये इक्वल नहीं है तो ये तो पॉजिटिव आएगा सर इसका आंसर,
हाँ जी नॉन नेगेटिव आएगा ना सर बी ऑप्शन।
नॉन निगेटिव। हम्म, तो करेक्ट इसका आंसर आएगा नॉन निगेटिव, तो इसका आंसर हर हालत में आएगा नॉन निगेटिव, करेक्ट। इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं हो सकती सर, और ज़्यादा छोटा हो जाए ये।
नहीं सर।
हम्म, यहाँ पे बहुत मेहनत करनी पड़ गई। चलिए,
सर फर्स्ट टाइम अगर याद है तो फटाफट हो जाता है। अब मुझे तो पता था ट्रिक फटाफट लगा दी।
हाँ वो मतलब प्रैक्टिस करते करते आपको रिजल्ट याद हो गया, क्वेश्चन भी कई बार याद हो जाते हैं अपन को।
ये नाइन्थ क्लास की बुक में सर डायरेक्ट।
अच्छा
जी ये टीजीटी की प्रॉब्लम है मतलब ये।
जी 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 जी
तो सर आज इतना ही करें
ठीक है सर, ठीक है, ओके, थैंक यू।
क्योंकि हम दो ही हैं और बाकी सब चले गए आराम आराम से।
<laughs> कोई दिक्कत नहीं sir, thank you sir.
जी सर। हाँ अगर एक भी तो हम काम करेंगे सर।
ओके मित्रों, तो ये थी आज की TGT PGT स्पेशल classes. आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बढ़िया बातें हमने आज यहाँ से सीखी हैं और इसकी तैयारी करते रहें। नमस्कार, धन्यवाद।